अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome back to my channel Zayka India. आज की हमारी रेसिपी है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी, क्रंची और मज़ेदार ब्रेड रोल्स बनाने की। इन्हें बनाने के लिए ना तो आपको अलग से स्टफिंग तैयार करनी होगी और ना ही ब्रेड को बेलना पड़ेगा। रेसिपी बहुत ही इजी और मज़े की है। रेसिपी को एंड तक देखिएगा। पसंद आए तो लाइक करके चैनल Zayka India को वन टाइम सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। काफ़ी सारी सब्जियों और सिर्फ 300 ग्राम चिकन से 30 से 35 रोल बनकर तैयार हो जाते हैं और ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर आराम से आप इन्हें फ्रीज़ कर सकते हैं एक से डेढ़ महीने के लिए। तो आइए देख लेते हैं हमने इन्हें किस तरह से बनाया है। यहाँ पर हमने ये 300 ग्राम बोनलेस चिकन अच्छे से वॉश करके लिया है। इसे कढ़ाई में डाल देंगे। साथ ही डालेंगे एक चौथाई चम्मच नमक और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर। अब चिकन को पकाना है, इसके लिए एक गिलास पानी डाल देंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर जैसे ही चिकन में बॉयल आ जाएगा, गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर देंगे और ढककर इतनी देर पकाएंगे कि चिकन भी अच्छे से टेंडर हो जाए और चिकन की आधा कप यखनी भी बच जाए। पाँच से छः मिनट के बाद देखिए चिकन पक गया है और यखनी भी बच गई है। स्पैचुला से प्रेस करके देखेंगे चिकन गला है या नहीं। ये अलग होने लगा है, अच्छे से पक गया है। अब गैस को बंद कर देंगे और इसमें से चिकन पीसेस निकालकर ठंडा होने पर श्रेड कर लेंगे और इस यखनी को आगे रेसिपी में यूज़ करेंगे। अब नेक्स्ट स्टेप में एक बड़ी कढ़ाई को गैस पर रखेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच बटर और दो चम्मच कुकिंग ऑयल। जब बटर और ऑयल गर्म हो जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच कटा हुआ लहसुन। अब एक मिनट के लिए लहसुन को फ्राई कर लेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। अब एक मिनट के बाद हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच कटा हुआ अदरक और साथ ही डाल देंगे एक मीडियम साइज़ की बारीक कटी हुई प्याज। और अब चम्मच चलाकर मिक्स करेंगे और प्याज को हल्का सा सॉफ्ट होने तक फ्राई कर लेंगे। यानी एक मिनट तक ही हमें प्याज को फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा नहीं। अब इसमें डालेंगे एक कप बारीक कटी हुई गाजर और एक कप बारीक कटी हुई बीन्स। इसमें आप अपनी पसंद की कोई भी सब्ज़ी डाल सकते हैं। इन्हें मिक्स करते हुए एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे ताकि ये थोड़ी सी पक जाए। अब दो मिनट के बाद हम इसमें डालेंगे एक कप शिमला मिर्च और आधा कप ये स्वीट कॉर्न है, ये डाल देंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स करते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाएंगे ताकि इस सब्जियों का जो मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए। साथ ही हम इसमें कुछ मसाले भी डाल देंगे। एक चम्मच कुटी मिर्च, एक चम्मच मोटा कुटा धनिया, एक चम्मच भुना कुटा ज़ीरा, आधा चम्मच कुटी काली मिर्च, एक चम्मच नमक डालेंगे। अगर कम लगेगा तो बाद में नमक को एडजस्ट कर लेंगे। अब दो चम्मच सोया सॉस डाल देंगे। इसे डालने से फ्लेवर इन्हेंस होगा। अब इन मसालों को मिक्स कर लेते हैं।
और अब फ्लेम को थोड़ा सा कम कर लेंगे। और ये जो यखनी हमने बचाई थी, इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर ही डालना है आपको, मैदा नहीं डालनी है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और कॉर्नफ्लोर के इस घोल को हम सब्जियों में डालकर जल्दी से चम्मच चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। साथ ही हम इसमें श्रेड किया हुआ चिकन भी डाल देंगे। और चिकन इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कॉर्नफ्लोर डालने से सब्जियाँ और चिकन की बाइंडिंग अच्छे से हो जाएगी, या आपस में जुड़ जाएँगे। बस एक से डेढ़ मिनट तक ही पकाएँगे ताकि कॉर्नफ्लोर का कच्चापन निकल जाए। अब गैस की फ्लेम को बंद करके हमने मिक्सचर को एक बड़े बाउल में शिफ्ट कर लिया है, क्योंकि हमें इसमें अभी और चीज़ें भी ऐड करनी है। जब ये मिक्सचर हल्का सा ठंडा हो जाएगा, तब हम इसमें दो उबले हुए आलू ग्रेट करके डालेंगे। हमने आलू को उबाल कर ठंडा कर लिया था। आप इसमें दो की जगह तीन या चार आलू भी डाल सकते हैं, यानी 300 ग्राम चिकन में आप 400 ग्राम आलू तक डाल सकते हैं। और आलू को ग्रेट करके ही डालें ताकि इनमें कोई गुठली ना रहे। तो ये हमने दोनों आलू ग्रेट करके डाल दिए हैं। अब हम इसमें डालेंगे ब्रेड क्रम्स। ये हमने चार स्लाइस ब्रेड के तोड़कर मिक्सी में पीस लिए हैं। ये डेढ़ कप के बराबर हैं, ये डाल देंगे। अब डालेंगे तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च और एक कप कटा हुआ हरा धनिया। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हाथ से या स्पैचुला से मिक्स कर लेंगे। इसी स्टेज पर आप इसमें नमक चेक कर लें। आलू और ब्रेड क्रम्स डालने की वजह से नमक कम हो गया था, इसलिए हमने इसमें आधा चम्मच नमक ऐड कर लिया है। आप भी ऐड कर लीजिएगा। मिक्सचर अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हाथों पर हल्का सा ऑयल लगाकर थोड़ा सा मिक्सचर लेकर रोल बनाना शुरू कर लेंगे। मिक्सचर को हाथ से प्लेन करते हुए तकरीबन तीन इंच लंबा और एक इंच इसकी थिकनेस रखते हुए सभी रोल बना लेंगे। और अगर आप इनकी शेप गोल टिक्की की तरह रखना चाहें तो रख सकते हैं। ये देखिए, गोल शेप में भी ये आसानी से बन गए हैं। तो ये हमने सभी रोल बना लिए हैं। इतने मिक्सचर में आप तीस से पैंतीस रोल बना सकते हैं। ये पाँच कटलेट हमने गोल टिक्की की शेप में बनाए हैं। अब रोल के लिए हम कोटिंग तैयार करेंगे। ये हमने आधा कप मैदा एक बाउल में ले ली है।
अब इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच नमक, ताकि ये कोटिंग फीकी ना रहे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मिक्स करते हुए एक लिक्विड बना लेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे। तो ये इस तरह से एक पतला घोल बनाकर हमने रेडी कर लिया है। इसके अलावा हमें चाहिए ब्रेड क्रम्स। ये हमने दो कप ब्रेड क्रम्स घर पर बनाकर ही लिए हैं। ब्रेड को तोड़कर मिक्सी में पीसकर कढ़ाई में डालकर मीडियम फ्लेम पर चम्मच चलाते हुए चार से पाँच मिनट तक इन्हें रोस्ट करके लिया है। अब एक रोल उठाएँगे। पहले इस रोल को डिप करेंगे मैदा के घोल में। अब चम्मच या कांटे की मदद से उठाकर इसे ब्रेड क्रम्स में अच्छे तरीके से हाथ से प्रेस करते हुए कोट कर लेंगे। ये देखिए, जिस तरीके से हमने किया है उसी तरीके से करना है। और अगर आप बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और क्रंची करना चाहते हैं तो इन रोल की डबल कोटिंग कर सकते हैं, लेकिन सिंगल कोटिंग में ही ये रोल काफ़ी ज़्यादा क्रंची हो गए थे, इसलिए डबल कोटिंग की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। तो ये सारे रोल हम इसी तरह से कोट कर लेंगे। अब इनको फ्रीज़ कैसे करना है ये देख लेते हैं। ये हमने एक प्लास्टिक कंटेनर ले लिया है। आपके पास प्लास्टिक या कांच का जो भी हो वो कंटेनर ले सकते हैं। अब इसमें कोई बटर पेपर या प्लास्टिक शीट रखेंगे और उनके ऊपर ये रोल रखेंगे। अब ये रोल आपस में चिपके नहीं, इसके लिए एक प्लास्टिक शीट या बटर पेपर इनके ऊपर रखेंगे और दूसरी लेयर लगाएँगे रोल की। बस इसी तरीके से और कंटेनर के साइज़ के हिसाब से आप रोल रख सकते हैं। अब कंटेनर को बंद करके फ्रीज़र में रख देंगे और एक से डेढ़ महीने तक ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। अब इन्हें फ्राई किस तरह करना है ये देख लेते हैं। ये हमने ऑयल को अच्छा गर्म करके फ्लेम को मीडियम कर लिया है। अब एक एक करके ये रोल ऑयल में डाल देंगे। ये हमने सात से आठ रोल एक बार में डाल दिए हैं। अब उलटते पलटते हुए अच्छा सा क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इन्हें फ्राई होने में, क्योंकि अंदर से सभी चीज़ें अच्छी तरह से पकी हुई हैं। बस इनके ऊपर की लेयर पर अच्छा सा क्रंच आने तक हम इन्हें फ्राई करेंगे। और जब इन पर अच्छा सा कलर आ जाएगा, ये देखिए इस तरह से, तब इन्हें ऑयल से निकाल कर छलनी में रखेंगे।
सभी रोल निकाल कर छलनी में रख लेंगे ताकि एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। बस इसी तरह से आप जितने चाहे रोल फ्राई करें और बचे हुए रोल फ्रीज़ कर लें। तो ये देखिए कितनी आसानी से हमारे ये एकदम क्रिस्पी ब्रेड रोल बनकर तैयार हुए हैं और बहुत टेस्टी भी बनते हैं ये रोल। आपको रमज़ान शरीफ के मौके पर इस मज़ेदार रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। बेहतरीन से हमारे ब्रेड रोल बनकर रेडी हैं। बहुत आसान रेसिपी है, खाने में भी टेस्टी है। बच्चों और बड़ों को सभी को पसंद आएगी ये रेसिपी, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल zaykaindia को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।